गुड मॉर्निंग क्लास फोर्थ आज भी आप लोगों का मैथमेटिक्स का टर्न है। तो लास्ट वीडियो में जैसे कि हमने अपना सिलेबस देखा था क्या क्या आपने प्रिपेयर करना है अपने फाइनल अपने सॉरी फ़र्स्ट यूनिट टेस्ट के लिए। ठीक है तो फ़र्स्ट जो चैप्टर है आपका रिवीजन ये आपका रिवीजन बेस्ड चैप्टर है, ये आप खुद प्रैक्टिस करेंगे। ठीक है, और आज हम अपना चैप्टर स्टार्ट कर देंगे सेकंड चैप्टर हम स्टार्ट करेंगे large numbers so open your page number eleven अब देखिए लार्ज नंबर क्या है आपका चैप्टर जो लार्ज नंबर है, इसमें अभी तक आपने थ्री डिजिट नंबर्स में आपने प्रीवियस क्लास में पढ़ा है। नेमिंग करना आपने इसमें सीख लिया था, ठीक है? थाउज़ेंड तक आपने क्लास थर्ड में आप कर चुके हैं नेमिंग। इससे आगे हम अब क्या करेंगे, नंबर को रीड करना देखेंगे, किस तरीके से नेमिंग करेंगे, ठीक है? तो यहाँ देख लेंगे लेसन नंबर टू है आपका लार्ज नंबर। आज हम जो नंबर सिस्टम करेंगे, रीड करना, वो हम करेंगे on based on Indian number system. ठीक है, इंडिया में किस तरीके से हम नंबर को पढ़ते हैं, रीड करते हैं। तो जो भी आपको आज से काम करवाया जा रहा है तो आपने अपनी कॉपी में अच्छे से नोट डाउन आप करेंगे इसे, ठीक है, और जिस टाइप के क्वेश्चंस आपको करवा रहे हैं वो आपने क्या करने हैं, प्रैक्टिस आपने करने हैं। तो इंडियन नंबर सिस्टम से आज हम करेंगे। यहाँ पे एक नंबर देख लीजिए, यहाँ पे पहले है आपका forty, thirty six, fifty seven and eight seven five. अगर आपके पास नंबर इस तरीके से आता है, नंबर आपके पास कोई भी नंबर आता है तो आपको पता है कि आप बैकवर्ड डायरेक्शन से क्या करते हैं, नेमिंग आप करते हैं, ठीक है। तो इतना यहाँ तक थाउजेंड तक तो आपने प्रीवियस क्लास में किया था, इतना आपको पता है कि यहाँ से हम करते हैं वंस होता है आपका tens, hundred, thousand, ten thousand. अब टेन थाउजेंड के बाद अगर आगे नंबर है तो हम क्या करते हैं, फिर आपका क्या आता है लैख, ठीक है, बहुत ध्यान से करना है आपने, फिर टेन लैख, देन करोड़, और फिर आपका क्या आता है टेन करोड़, ठीक है। इस तरीके से हम क्या करते हैं, नेमिंग हम यहाँ पे इस तरीके से हम करते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं इसकी फुल फॉर्म आपको दे रही हूँ, लेकिन बार बार आपने इस तरीके से नहीं करना है, ये आपको सिर्फ मैं फुल फॉर्म के लिए आपको यहाँ मैं बता रही हूँ। जब आप क्वेश्चंस करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, एग्जाम में करेंगे, तो आप इस तरीके से क्या करेंगे, नंबर की नेमिंग करेंगे और इस तरीके से उसे वर्ड्स में आप लिखेंगे। तो दोनों तरफ से क्वेश्चंस हो सकते हैं। अगर आपको इस वर्ड्स में इस तरीके से लिखा आएगा तो आप क्या करेंगे, नेमिंग इस तरीके से लिखेंगे इसे, ठीक है। और अगर नंबर आएगा तो इस तरीके से आप इसकी स्पेलिंग आप लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए वंस में आपका क्या है फाइव, यानी कि ओ को डिनोट किया है हमने। टेंस में आपका क्या है सेवन, जिसे हमने टी से डिनोट किया है। हंड्रेड्स में आपका एट है, जो हमने एच से डिनोट किया है। थाउजेंड में आपका कौन सा नंबर है सेवन, जिसे हमने टी एच से डिनोट किया है। फाइव है आपका टेन थाउजेंड में आ गया, यानी कि टी टी एच, ठीक है। लैख यानी कि आपका सिक्स में आ गया है, जिसे हमने एल से डिनोट किया है। इसके बाद है आपका टेन लैख, जिसे हमने टी एल से डिनोट किया है, और टेन लैख में आपका कौन सा डिजिट है आपका थ्री।
इसके बाद है आपका ज़ीरो, जो क्या है आपका करोड़ में है, यानी कि हमने सी से इसे डिनोट किया है। फिर आपका है टी सी, जो आपका फोर है, फोर नंबर डिजिट है इसमें, यानी कि इसको हमने फुल फॉर्म क्या आ गई इसकी टेन करोड़, ठीक है। तो ये तो आपका क्या हो गया, नेमिंग हमने पहले इस तरीके से कर दी, ठीक है। बैकवर्ड डायरेक्शन से हमने क्या zero, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, crore and आपका टेन करोड़, यानी कि टी सी। अब इसे हम वर्ड्स में कैसे लिखेंगे, तो ये फोर्टी यानी कि जो करोड़ में है दो डिजिट आ रही हैं आपकी, फोर ज़ीरो, यानी कि क्या हो गया आपका फोर्टी करोड़। इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, ये पूरा टेन यानी कि लाख लाख में है तो इसको हम एक साथ ले लेंगे, यानी कि क्या हो जाएगा आपका ये थर्टी सिक्स लाख, ठीक है। और यहाँ तक तो आपको पता ही है fifty seven, fifty seven thousand and आपका eight hundred, eight hundred and seventy five, ठीक है। तो सिंपल है, बाकी आपने थाउजेंड तक आपने प्रीवियस क्लास में किया है, इसके बाद आपके बस ये बढ़ गए lakh, ten lakh, crore and आपका टेन करोड़। तो इसे आप कॉपी में अच्छे से नोट डाउन करेंगे, ठीक है। बार बार इसको लिखने की ज़रूरत नहीं है, ये आपको फुल फॉर्म के लिए मैंने आपको बताया है, ठीक है। और यहाँ पे पेज नंबर है आपका इलेवन में, तो यहाँ पे आप इंडियन सिस्टम ये इसको ट्राई करेंगे। इंडियन सिस्टम यहाँ पे आप गलत तरीके से यहाँ पे लिखा है, कॉमा लगाया है, इसको आप सही करेंगे। तो आप धीरे धीरे अपनी जो भी क्वेश्चंस करवाए जाते हैं, जब भी आपको टाइम मिलता है, आप फ्री होते हैं, अभी आप घर में हैं तो आप क्या करते रहेंगे, धीरे धीरे करके आधा घंटा निकालिए मैथ्स के लिए, हर सब्जेक्ट के लिए आधा आधा घंटा भी निकालेंगे तो भी आप कर लेंगे। तो प्रैक्टिस आप, लेकिन आपने प्रैक्टिस ज़रूर करनी है। अगर आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो फिर प्रॉब्लम होगी, आपको समझ में नहीं आएगा। इसलिए जिस भी टाइप के क्वेश्चंस आपको करवाते हैं डेली, उसी दिन आपने क्या करना है, प्रैक्टिस आपने करना है। So thank you class.